नमस्ते फ्रेंड्स, मैं प्रियंका, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ayala मछली, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। और यहाँ पर मैंने एक किलो ayala मछली लिया है, जिसे मैंने अच्छे से धो करके साफ़ करवा लिया है। और आप देख सकते हैं इसके पेट के भी कचड़े मैंने बहुत अच्छे से क्लीन करवाया है, है ना। और ये मैंने साबुत ही रखवाया है। ये जो fish receipe है साबुत ही बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो वज़न के हिसाब से ये देखा जाए तो एक किलो है। और ये समुद्र में पाई जाने वाली मछली है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए उस पर हम डालते हैं आधा चम्मच नमक, क्योंकि ये नमकीन पानी पे होता है, इस वजह से इसका जो प्राकृतिक होता है वो नमकीन होता है, तो नमक की क्वांटिटी हम कम रखे हैं। और एक चम्मच हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे और इन सभी को हल्दी और नमक से अच्छे से कवर कर लेंगे। ये देखिए, ताकि जब हम इसे फ्राई करेंगे ना, इसकी स्किन बहुत ही ज़्यादा पतली होती है, तो वो कढ़ाई से ना चिपके और वो ना ही टूटे फूटे, इस वजह से हम जो हल्दी है वो अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, नमक हल्दी को मैंने बहुत अच्छे से इस तरीके से मछलियों के आगे पीछे अच्छे से अलटते पलटते हल्दियों की बहुत अच्छे से लेप लगा दी है। और इसे हमें करीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसी तरीके से रखना होगा। तो सबसे पहले हमें इस तरीके से अच्छे से मछलियों को लगा लेना है हल्दी और रख लेना है साइड में। तब तक मसाला देख लेते हैं। मसाले पे मैंने एक बड़े साइज का प्याज लिया जिसे स्लाइस में कटा, पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक और चार सूखी हुई लाल मिर्च। इसे हमें मिक्सर जार में डाल लेना है। और इस तरीके से मसाला पीस के बनाने से ना इसकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो हम इस तरीके से मिक्सर जार में डाल देते हैं सभी इंग्रेडिएंट को। ये देखिए, अब उसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच हम यहाँ पर धनिए का बीज ऐड कर रहे हैं साबुत, और इन सभी को चलिए पीस लेते हैं। तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैंने एकदम फाइन इसे पीस करके रख लिया। और इधर मैंने एक कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई पे डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। और उसके बाद तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसे हमें अच्छे से कढ़ाई को फैला लेना है तेल को, ताकि हमारी मछली अगर एक आध थोड़ी बाहर आती है तो वो चिपके ना कढ़ाई से। उसके बाद सभी मछलियों को एक एक करके हमें यहाँ पर ऐड कर लेना है। ध्यान से करना है दोस्तों, कई बार होती है ना छींटें आती है, है ना, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर हम दो बैच में फ्राई करेंगे मछलियों को। एक बैच मैंने डाल दिया है। दस मिनट में देख सकते हैं मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से एक साइड से फ्राई किया और उसकी जो साइड हम यहाँ पर चेंज कर रहे हैं।
तो बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाती है, बिल्कुल भी नहीं टूटेगी, बिल्कुल भी नहीं फूटेगी, क्योंकि हमने जो हल्दी का लेप लगाया था ना, बहुत अच्छे से लगाया था। इसी वजह से ये फ़ायदा है इसमें कि चिपकती बिल्कुल भी नहीं है। और आप देख सकते हैं दूसरे साइड से भी हमने पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से इसे फ्राई कर लिया। ये देखिए, दूसरे साइड भी बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर fish जो है फ्राई हो चुकी है। और इसे हमें थोड़ा साइड करते हुए क्या करना है, इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ना, वो निथारते हुए हमें इसे एक प्लेट पे निकाल लेनी है। आपने तो fish करी की बहुत बार receipe बनाई होगी और बहुत बार खाई होगी, कभी एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा दोस्तों, आपको सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और उसी के साथ फ्रेंड्स, बचे हुए मछलियों को भी हमें एक एक करके कढ़ाई पे डाल देना है और उसे भी हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। और ये देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छे से सभी मछलियों को जो है डाल करके फ्राई कर लिया है। बहुत अच्छे से दोनों साइड से हमारी मछलियाँ जो हैं फ्राई हो चुकी है। और इसे भी हमें सावधानी बरतते हुए पहले तो कढ़ाई से छोड़ना होता है, उसके बाद तेल निथारते हुए इसी प्लेट पे हम ऐड कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हुई है, बिल्कुल भी नहीं टूटी फूटी है और बिल्कुल भी नहीं चिपकी है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसी ऑयल में डालते हैं एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और इसे थोड़ा एक मिनट के लिए बस लो फ्लेम पे इस तरीके से भून लेंगे। उसके बाद जो हमने मसाला पीस कर रखा था ना, बस वो मसाला हमें अच्छे से यहाँ पर ऐड कर लेना है और इसे चम्मच चलाते हुए अच्छे से पहले तो मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए पहले तेल के साथ अच्छे से मसाले को मिक्स करेंगे। उसके बाद लो फ्लेम पे हमें इसी तरीके से भूनते हुए अच्छे से पकाना है ताकि जो हमारा प्याज, अदरक, लहसुन, इसमें पानी भी होता है, वो पानी अच्छे से सूख जाए, मसाले अच्छे से भुन जाए, तब तक कि इसका जो कच्चापन है ना वो दूर हो जाएगा। तो देख सकते हैं लो फ्लेम पे हमें पाँच से सात मिनट तक अच्छे से इसे भून लिया है और बहुत अच्छे से हमारा जो प्याज, अदरक, लहसुन है ना वो पक चुका है। उसके बाद हम इस पर ऐड करेंगे एक बड़े साइज का टमाटर, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है और उसे भी चम्मच चलाते हुए पहले तो मिक्स करेंगे, फिर से इसे लो फ्लेम पे चम्मच चलाते हुए बीच बीच में आपको पाँच से सात मिनट तक के लिए अच्छे से गलाते हुए पका लेना है। तो उसके लिए डाल देते हैं इस पर नमक ताकि ये जल्दी से पक जाए और उसी के साथ हमने जीरा ऐड करना है पाउडर और यहाँ पे आधी चम्मच गरम मसाला। बाकी धनिया मैंने साबुत ऐड किया था, हल्दी की क्वांटिटी मैंने fishfry में ज़्यादा ऐड की थी। उसके बाद ऑयल पर मैंने मिर्च का पाउडर ऐड किया था, इस वजह से यहाँ पर मैंने इतना ही मसाला ऐड किया है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर सॉफ्ट हो गई है, मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं।
है ना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है ताकि जो बची कुची टमाटर छोटी बहुत ज़रा रह जाती है ना, वो भी अच्छे से गल जाए। उसके बाद हमने यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड किया है ग्रेवी के लिए। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है आप अपने हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ज़रा सा इमली भिगो कर रखा था पहले से ही, क्योंकि यह जो मछली होती है ना समुद्र पे पाई जाती है, थोड़ी सी नमकीन होती है, तो हम मतलब खटाई की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखें ना तो इससे इसका स्वाद दुगना बढ़ जाता है, साथ ही साथ ये नमकीन को बैलेंस करता है। तो इमली का पल्प ज़रूर ऐड करें, है ना। तो अगर आप इमली ऐड नहीं कर रहे हैं तो आप हल्की सी जो आ, दही के जो खट खटाई होती है ना, जिसे हम छाछ वगैरह कहते हैं, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। पर इमली से इसका स्वाद जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप जब भी बनाएं इस तरीके की मछली, इमली का पल्प ही ऐड करिएगा। जैसे ही ग्रेवी पे उबाल आ गया, मैंने फ्राई किए हुए fish को इस तरीके से यहाँ पर ऐड कर दिया। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। अगर आप इस तरीके से एक बार बना लिए ना, गारंटी है हर बार इसी तरीके से बना कर खाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है। ये जो मछली की जो टेस्ट है ना, fish की जो मांस होती है, वो एकदम mutton को भी फेल कर देने वाली होती है। तो और इसका नाम है ayala मछली। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और आप देख सकते हैं मैंने 10 मिनट तक लो फ्लेम पे ग्रेवी के साथ हमारे जो fish थे उसे अच्छे से पकाया है, ताकि मसालों का फ्लेवर हमारे fish पे बहुत अच्छे से आ जाए। और यहाँ पर हम डाल देते हैं हरा धनिया और इसे भी मिक्स कर देते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। और हमारे यहाँ पर जो फ़िश करी है बन करके तैयार हुई है। आप सिर्फ यही मछली नहीं, समुद्री की कोई भी मछली इसी तरीके से बनाइएगा, हंड्रेड परसेंट टेस्टी ही बनेंगे आपकी फ़िश करी। अब चलिए मैंने गैस ऑफ कर दिया है। अब बारी आती है सर्विंग की। और आप देख सकते हैं देखने में इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी ज़्यादा टेस्टी होगी, है ना फ्रेंड्स। receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की ये fish की receipe कैसी लगी। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की रोज़ एक नई receipe लेकर आती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नए receipe के साथ, तब तक बाय बाय, अपना ख्याल रखिए।